जल्दी आएगा कल्यानी का सथ सब के सामने रोमा को पता चल चुका है कि घर में कल्यानी की एंट्री हो चुकी है रोमा ने पित्वी से कंफर्म करवाया कि कल्यानी जेल में है या नहीं विजवी को पता चलता है कि कल्यानी के अच्छे बिहीविर के जिसे उसे जेल से पहले ही छोड़ दिया गया है सीरियल इश्क में मरजावा में चल रहा है हाई वोल्टेज ट्रामा तारा दीप और विराट तीनो मनाली में रोमा उन्हें कॉल करती है और जल से जल मुंबई बलाती है रोमा उन्हें कल्यानी के बारे में बताती है जो कल्यानी की हेल्प कर रही है दीप और रोमा के अगेंस आरोही को दीप के बहुत बड़े सच के बारे में भी पता चल चुका है कि दीप का कोई अपना आस्तितवर नहीं है वो रोमा का रास्ते से उठाय हुआ कि सिर्फ एक पाल्तू कुटता है दीप तारा से बिल्कुल भी प्यार नहीं करता है वो तारा को सिर्फ अपनी जिम्मेदारी समझता है रोमा ने दीप को तारा को खुश रखने की जिम्मेदारी दी है तो वहीं अब आरोही को दीप की दुपती रत मिल गई है आरोई जिसे दीप के अगेंस्ट यूज़ करेगी क्या आरोई दीप को उसके पापों की सजा दे पाएगी क्या आरोई अपने प्लान में कामयाब हो पाएगी जल्दी आएगा कल्यानी का सथ सब के सामने हाई वोल्टेज ट्रामा तारा दीप और विराट तीनो मनाली में रोमा उन्हें कॉल करती है और जल से जल मुंबई बलाती है रोमा उन्हें कल्यानी के बारे में बताती है तो वही दूसरी और चवणनी आरोही को कॉल करके बताता है आरोही और कल्यानी ने मिलकर रोमा और उसकी सामली के खिलाब जंग छेर दी है दीप और विराट को पता चल चुका है कि कोई लड़की है जो कल्यानी की हेल्प कर रही है दीप और रोमा के अगेंस आरोई को दीप के बहुत बड़े सच के बारे में थी पता चल चुका है कि दीप क कोई अपना आस्थीतवर नहीं है वो रोमा का रास्थे से उठाया हुआ कि इस venue बेर नहीं करता है वो दीप को सिफ अपने जिम्मेदारी समझता है शो के लेटेस अपडेट्स के लिए प्लीज सब्सक्राइब